दोस्तों, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एक ऐसा स्कीम आप लोग को बताने वाला हूँ। आप डेली का पचास रुपया बचा करके अगर इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में जमा कर देते हैं तो साल के अंत में एक अच्छा खासा अमाउंट जमा कर लीजिएगा और इंटरेस्ट रेट के साथ आपको रिटर्न्स इतना ज़्यादा मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। सभी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले आप लोग छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में अगर बात किया जाए तो बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि उसमें जो है चिट्ठी भेजा जाता है और चिट्ठी पार्सल कहीं से लाया जाता है, इतना ही लोग जानते हैं। और बहुत सारे अभी तो लोग जान गए हैं कि हाँ उसमें खाता भी खुलता है, तो अब लोग खाता भी खुलवा रहे हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में। तो post office में खाता भी खुल रहा है अब, लेकिन ये लोग नहीं जानते हैं कि उसमें पैसा भी जमा किया जाता है, बीमा भी जमा किया जाता है। जैसे कि हाल ही में निकला है सुकन्या समृद्धि योजना, जो कि अच्छा खासा रिटर्न्स दे रहा है। अपनी अगर आपकी बेटी है तो वो पैसा आप जमा कर सकते हैं, सरकार के पास सेफ रहेगा और शादी करने के टाइम में आपको अच्छा खासा रिटर्न्स मिल जाता है, एक बड़ा अमाउंट जमा हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर आपका बेटा है या आप खुद के लिए जमा करना चाहते हैं, किसी के लिए भी जमा करना चाहते हैं, तो वो अमाउंट जमा कर सकते हैं। बस शर्ते आपको एक अकाउंट उसमें ओपन कराना पड़ेगा। उस अकाउंट का जो सिस्टम होता है, जैसे कि आप लोग सुने होंगे recurring deposit एक होता है, जैसे कि फिक्स्ड डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट और recurring deposit, तीन डिपॉजिट होता है। एक डिपॉजिट आपका हो गया कि डिमांड डिपॉजिट, जो कि आप पैसा उसमें सेविंग अकाउंट में डाल दिए, निकाल लिए। फिक्स्ड डिपॉजिट होता है जो कि एक बड़ा अमाउंट जमा कर दिए, साठ हज़ार, पचास हज़ार, तीस हज़ार, इस प्रकार से एक बड़ा अमाउंट उसमें जमा कर दिए और वो पैसा उसमें ब्याज हमको मिल रहा है, वो पैसा सेफ है और उसमें ब्याज हमको मिल रहा है। लेकिन एक recurring deposit होता है जो कि छोटा-छोटा अमाउंट जमा करके बड़ा अमाउंट बनाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए आप पुचका बेचते हैं, आप छोटा सा ठेला चला रहे हैं, आप छोटा सा बिजनेस कर रहे हैं, आपके पास तो आप परेशान हैं कि हमारे पास ना पैसा होगा ना हम कभी बीमा करा पाएंगे, ना पैसा होगा ना हम एल आई सी करा पाएंगे। इस प्रकार से छोटे-छोटे जो लोग होते हैं ना, यही सोचते हैं कि मेरे पास अगर पैसा रहेगा ही नहीं तो हम आर डी एफ डी किस प्रकार से कराएंगे, किस प्रकार से हम बीमा जमा करेंगे, ताकि आने वाले भविष्य में मेरा बेटे, मेरी बेटी का भी, मेरे बेटा का भी अच्छे से शादी हो, मेरे बेटा का अच्छा से पढ़ाई हो पाए, मेरी बेटी का अच्छा से पढ़ाई हो पाए। तो छोटे-छोटे जो लोग होते हैं ना, ये नहीं सोच पाते हैं और ये पैसे का अभाव में ये नहीं सोच पाते हैं। लेकिन हम आज बता रहे हैं कि आपको जो है बहुत सारे ऐसे जगह पर देखा जाता है वो जो जो पोस्टमैन होते हैं, पोस्टमैन क्या करते हैं कि गांव-गांव में ढूंढ खोज करके आर आर डी करा देते हैं, recurring deposit, जैसे आस पड़ोस में, और डेली उनके द्वार पे जाते हैं और जाने के बाद से पचास रुपये लेंगे, सौ रुपये लेंगे और उसके पासबुक पे ऐड करा देंगे, चढ़ा देंगे और वो पैसा ले जा करके उसके खाता में जमा कर देंगे। ये recurring deposit का डेली का होता है। लेकिन ये सिस्टम जो है ना बहुत जगह पे नहीं है। post office वाले सोचते हैं कि कौन द्वार पे डेली बाय डेली जाएगा, उससे पैसा लेगा सौ पचास के लिए, इसीलिए बहुत सारे पोस्टमैन होते हैं जो कि इस प्रकार से नहीं करते हैं। लेकिन बहुत सारे जगह पे ऐसा देखा जाता है कि पोस्टमैन जो होता है उनके द्वार पे जाते हैं, recurring deposit वाला पैसा लेते हैं और चढ़ाते हैं, जमा करते हैं। अगर इस प्रकार से नहीं भी हो रहा है ना, तो आपके आसपास में post office है, वहाँ पे जाना है और बोल देना है कि हमको recurring deposit खुलवाना है, यानी आरडी खुलवाना है। अगर उसमें अकाउंट है तो, तो वहीं पे सेविंग अकाउंट में एक आरडी खुल जाएगा, recurring deposit खुल जाएगा और वहाँ पे कुछ कुछ अमाउंट डेली का पचास रुपया, डेली का सौ रुपया, इस प्रकार से आपको डेली बाय डेली ले जा करके दे देना है, जमा करा देना है और पासबुक पे चढ़वा लेना है। अगर डेली पचास रुपये के हिसाब से जोड़ा जाए तो पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह सौ रुपया महीना हो गया। और साल का देखा जाए तो उससे ज़्यादा अमाउंट हो जाता है, दस साल का देखा जाए तो उससे ज़्यादा अमाउंट हो जाता है। आप आरडी को जो है ना, एड recurring deposit को जो है दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस तक, तीस साल तक लोग जमा करते हैं। तो तीस साल तक आप भी उस पैसा को जमा कर सकते हैं। और तीस साल तक जब अगर डेली बाय डेली पचास रुपये के हिसाब से अगर जोड़ा जाए तो तीस साल तक का बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है। और ये नहीं है कि आपको मूलधन मिलेगा, उसमें रिटर्न्स भी अच्छा खासा मिलता है। अब रिटर्न्स में कितना मिलता है तो सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट, जिस प्रकार से उसका एफडी का, आरडी का उसका रेट बढ़ते जाता है, हमेशा बढ़ता है, कुछ ना कुछ परसेंट बढ़ेगा तो बढ़ते जाता है, उस प्रकार से इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा बढ़ने लगता है। तो इसी प्रकार से आप डेली बाय डेली पैसा जमा कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पचास रुपया। अगर महीने में सोचते हैं हर महीने में पंद्रह सौ रुपये डालें तो ये आपके लिए एक बड़ा अमाउंट हो जाता है, खास करके गरीब लोगों के लिए। वो लोग सोचेंगे कि महीने में पंद्रह सौ हो जा रहा है तो हम नहीं जमा कर पाएंगे, लेकिन डेली का तो पचास रुपये हम जमा कर सकते हैं। अगर चार लड़के हैं, चार लड़के का अगर दस दस रुपया दे रहे हैं तो चालीस रुपया हो गया, पाँच लड़के हैं तो पाँच पचास रुपया हो गया। उस पैसा को हम रोक लेते हैं, या खुद का जो पॉकेट मनी होता है मेरा डेली का पचास रुपया सौ रुपया खर्चा हो जाता है, उस पॉकेट मनी सो पॉकेट मनी से हम बचा करके अगर पचास रुपया अलग छांट लेते हैं और उस पैसा को हम आरडी में जमा कर देते हैं तो आगे चल कर के भविष्य में एक बड़ा अमाउंट बनेगा, प्लस में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। बाद में आप सोचिएगा कि हाँ ये बहुत बड़ा मैंने काम किया। तो आपको अगर आरडी कराना है तो जा कर के करा सकते हैं। बाकी अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।